BCCI की ओर से बहुत बड़ी खुशखबरी आई है dhruv jurel और sarfaraz khan को लेकर। आपको बता दें कि sarfaraz khan, dhruv jurel बहुत शानदार प्रदर्शन रहा था इंडिया इंग्लैंड टेस्ट सीरीज में, और जिस तरीके से sarfaraz khan के डेब्यू की बात, डेब्यू की मांग बहुत ज़्यादा हो रही थी, जिस तरीके से उनका रणजी में डोमेस्टिक cricket में परफॉर्मेंस बहुत शानदार रहा था, बहुत अच्छा उनका स्टैट्स है डोमेस्टिक में, फिर काफ़ी बातें उठी कि उनको आप इंडिया इंग्लैंड टेस्ट सीरीज में उनका डेब्यू कराइए, विराट कोहली मौजूद नहीं है। पहले मुकाबले के बाद के राहुल मौजूद नहीं थे, फिर दूसरे मुकाबले में हमने देखा रजत पाटीदार का डेब्यू हुआ, उसके बाद भी आलोचनाएं हो रही थी कि वो sarfaraz khan का क्यों नहीं कराया गया, रजत पाटीदार का क्यों कराया गया, और अंततः हमने देखा कि तीसरे मुकाबले में dhruv jurel और sarfaraz khan दोनों का ही डेब्यू हुआ और काफी शानदार परफॉर्मेंस रहा दोनों ही खिलाड़ियों का।
बिल्कुल Divyanshu, India England test series जो खेली गई उसमें एक के बाद एक हमने पांच टोटल डेब्यू देखे थे भारत की तरफ से।
बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके का प्रदर्शन dhruv jurel और sarfaraz khan से देखने को मिला, sarfaraz khan की बार बार बातें, जैसे आपने बोला कि बार बार बातें हो रही थी, डोमेस्टिक में वो खिलाड़ी पिछले एक डेढ़ साल से लगातार रन बना रहा था, लेकिन उसकी इंडियन टीम में जगह नहीं बन पा रही थी।
बिल्कुल।
बार बार बातें हो रही थी क्या उनकी फिटनेस को लेकर कोई इशू है, उनका फिटनेस मतलब वो इतने फिट नजर नहीं आते हैं फील्ड में, उसको लेकर कहीं ना कहीं सवाल उठ रहे थे।
बिल्कुल।
जो दिग्गज खिलाड़ी थे उनको बैक कर रहे थे कि नहीं आपको खिलाना चाहिए, जो मौजूदा फॉर्म किसी खिलाड़ी की अगर अच्छी चल रही है तो उसकी इंडियन टीम में बिल्कुल जगह बननी चाहिए। लेकिन फाइनली देर आए दुरुस्त आए, BCCI ने उन्हें मौका दिया, डेब्यू कराया और शानदार डेब्यू रहा sarfaraz khan का भी। लेकिन वहीं बात करें dhruv jurel की, dhruv jurel की किसी को इतनी एक्सपेक्टेशंस नहीं थी कि dhruv jurel का भी डेब्यू कराया जा सकता है इतनी।
बिल्कुल। कहीं ना कहीं के एस भरत का खराब परफॉर्मेंस ने उन्हें जगह दी।
बिल्कुल वो कहीं ना कहीं वो जो खराब फॉर्म चल रही थी के एस भरत की, मुझे लगता है वो उनके लिए एक सुनहरा अवसर बनकर आई dhruv jurel की। जहां उन sarfaraz khan के डेब्यू के आगे हम बोल रहे थे बार बार कि उनका डेब्यू छुप गया था, लेकिन dhruv jurel ने प्रूव करा कि बाकी मुकाबलों में जिस तरीके से उन्होंने पारी खेली, नब्बे रन की वो पारी खेली, उसके बाद फिफ्टी रन की जो पचास लगाया उन्होंने, मतलब क्रूशियल जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन करा, बिल्कुल कुलदीप यादव के साथ, शुभमन गिल के साथ शानदार।
बिल्कुल। उनतालीस रन की पारी रांची में वो था। बिल्कुल।
और अब जो है BCCI की तरफ से उनको जो एक बड़ा तोहफा दोनों ही खिलाड़ियों को मिल चुका है, उनको सी कैटेगरी का एनुअल कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है।
बिल्कुल। बिल्कुल, आपको बता दें कि BCCI ने काफ़ी बढ़िया कदम उठाया जिस तरीके से इन दोनों ही खिलाड़ियों का परफॉर्मेंस था। sarfaraz khan की बात करें, डेब्यू में ही पहले ही मुकाबले में दोनों ही इनिंग में उनके बल्ले से हाफ सेंचुरी आई, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड बनाया। dhruv jurel की बात करें तो रांची में जहां सारे बल्लेबाज नाकामयाब नाकामयाब हो रहे थे, परफॉर्मेंस नहीं आ रहा था, वहां पहले इनिंग में नब्बे रन, दूसरी इनिंग में थर्टी नाइन रन की शानदार पारी खेली और भारतीय टीम को जीत दिलाया।
बिल्कुल।
बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था और उन्हें मैन ऑफ द मैच भी दिया गया था उस मुकाबले में। तो कहीं ना कहीं ये जिस तरीके का निर्णय लिया गया काफ़ी बढ़िया निर्णय है, क्योंकि उन्होंने क्राइटेरिया भी पूरा कर लिया था तीन मैचेस खेलने का, जिसके बाद उन्हें सी कैटेगरी में शामिल कर लिया गया है।
बिल्कुल।
और ये बहुत अच्छी खबर है जिस तरीके से इन दोनों ही खिलाड़ियों ने ऋषभ इंप्रेस किया है इंटरनेशनल cricket में आके, जहां हम देखते हैं कि विराट कोहली मिसिंग है, के एल राहुल मिसिंग है, जडेजा भी दूसरे मुकाबले में मिसिंग थे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
वहां अगर हम देखते हैं कि युवा खिलाड़ियों का पदार्पण हो रहा है, जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहे हैं, दूसरे में रजत पाटीदार का हुआ था, उन्होंने थोड़ा सा निराश किया, लेकिन उनके अलावा अगर हम देख लें sarfaraz khan, dhruv jurel आकाशदीप की हम बात कर लें, जिस तरीके से पडिक्कल की बात कर लें, हर एक खिलाड़ियों ने इंप्रेस किया और सबसे ज़्यादा इंप्रेस किसी ने किया तो मुझे लगता है मेरे हिसाब से पर्सनली रांची में जिस तरीके का dhruv jurel का परफॉर्मेंस था काफ़ी शानदार था, काफ़ी इंप्रेसिव था।
बिल्कुल। पार्टिकल की अगर हम बात कर ले, बिल्कुल
और विकेट कीपिंग की बात आती है जहां पर ऋषभ पंत काफ़ी समय से मिसिंग थे, उसके बावजूद उसके बाद के एल राहुल का झटका लगा, के एस भरत का खराब परफॉर्मेंस था, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से सारी चीज़ों को समेटा, पहले मुकाबले में हैदराबाद में हार मिली थी और युवाओं ने टीम को आगे ले जाया और लगातार चार मुकाबले भारतीय टीम को जितवाए, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहा था और BCCI का निर्णय मतलब बहुत बढ़िया है।
बिल्कुल। और बात करें sarfaraz khan के लिए, उनके लिए थोड़ा अनफॉर्चुनेट रहेगा क्योंकि इस आईपीएल में कहीं ना कहीं अनसोल्ड गए हैं, तो आईपीएल में हमको नजर नहीं आएंगे।
बिल्कुल।
लेकिन dhruv jurel की बात करें तो वो आईपीएल में खेलते हुए नजर आएंगे, विकेट कीपिंग करते हुए नजर आ सकते हैं हमको।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छी खबर है उनके लिए कि एक तरफ से आपको BCCI के, BCCI से एनुअल कॉन्ट्रैक्ट में भी शामिल हो गए हैं आप, और आईपीएल में भी आपके पास शानदार मौका होगा यहाँ पे दावेदारी पेश करने का। हो सकता है कि अगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड बनती है तो आपको as a backup wicket keeper भी लेके जा सकते हैं।
बिल्कुल। लिया जा सकता है बिल्कुल। जिस तरीके से उन्होंने विकेट कीपिंग की है, मुझे लगता है कि उन्हें मे बी बैकअप में रख लिया जाए अगर वो अच्छा परफॉर्म करते हैं आईपीएल 2024 के सीजन में, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने टेस्ट cricket में परफॉर्मेंस किया बेहद शानदार था।
बिल्कुल।
टी ट्वेंटी थोड़ा अग-, अलग मुकाबला है, लेकिन हम ये नहीं भूल सकते उनका आईपीएल का ही परफॉर्मेंस देखकर उन्हें टेस्ट cricket में शामिल किया गया था।
हम्म। बिल्कुल।
काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस था, लोग आलोचनाएं भी कर रहे थे कि आईपीएल में अच्छा परफॉर्मेंस देख के आप क्यों रख रहे हैं इनको टेस्ट cricket में, लेकिन उन्होंने प्रूव किया अपने बल्ले से और कहीं ना कहीं जिस तरीके का अब डिसीजन BCCI ने लिया है, उन्हें क्राइटेरिया जिस तरीके से पूरा किया दोनों ही खिलाड़ियों ने, ग्रेड सी में शामिल कर लिया गया है BCCI के ओर से।
बिल्कुल।
बाकी BCCI का ये निर्णय आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा और जाते-जाते Toofan Sports को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।